प्रदेश की तमाम खबरों के साथ हम आपके समक्ष आ चुके हैं। कई लेटेस्ट अपडेट्स आज इस बुलेटिन में हम आपके साथ साझा करने वाले हैं। देखिए, विशेष तौर से बात करेंगे जेबीटी भर्ती को लेकर भी, क्योंकि नई अपडेट इसमें निकलकर सामने आई है। कोर्ट के परमिशन के बिना इसमें रिजल्ट घोषित नहीं किया जा सकता था, लेकिन अब कहीं जाकर अभ्यर्थियों को कोर्ट से भी राहत मिली है। दूसरी बड़ी बात करना चाहेंगे TGT भर्ती को लेकर भी, इसमें बात कहां तक पहुंची है और साथ ही साथ नियुक्तियों को लेकर जो बाकी मामले चुनाव आयोग को भेजे गए थे उसमें भी क्या अपडेट अभी निकलकर सामने आई है। JOA IT post code 817 की डॉक्यूमेंटेशन पर भी आज हम नई अपडेट लेकर आए हैं। दरअसल ये प्रक्रिया भी अब जल्द शुरू होने वाली है। इसके लिए क्या कुछ तैयारियां अब यहाँ राज्य चयन आयोग की ओर से कर ली गई हैं, ये भी जानकारी हम आप तक पहुंचाएंगे। और तीसरी बात पॉलिटिकली सिनेरियो को लेकर भी आज हम करने वाले हैं, क्योंकि देखिए अब बाकी की दो लोकसभा सीटों पर भी कांग्रेस की ओर से प्रत्याशी तय कर लिए गए हैं। हालांकि सबसे पहले हमने आपको पिछले कल छः बजे वाले बुलेटिन में ही ये जानकारी दे दी थी कि ये जो दो लोकसभा सीटों पर प्रत्याशी होंगे कौन होंगे, आनंद शर्मा और सतपाल रायजादा का नाम तय हो चुका है। ये जानकारी हमने सबसे पहले एक तरह से ब्रेक की थी और आज दूसरी जानकारी एक और इसी से संबंधित लेकर आए हैं, क्योंकि सवाल ये उठाए जा रहे हैं कि क्या वजह रही है जो आशा कुमारी को कांगड़ा संसदीय सीट से टिकट ना देते हुए आनंद शर्मा को चुना गया है। तो ये खुलासा भी बिल्कुल हम अब हम करने वाले हैं, इसके पीछे का कारण क्या माना जा रहा है। लेकिन शुरुआत फिलहाल नए डीजीपी की नियुक्ति से करना चाहेंगे, क्योंकि ये ऑर्डर्स जारी हो गए हैं और हिमाचल प्रदेश में जो नए डीजीपी होंगे अतुल वर्मा हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे बैच के आईपीएस अधिकारी बताए जा रहे हैं। हालांकि मूल रूप से ये झारखंड के रहने वाले हैं और दो महीने पहले ही केंद्रीय प्रतिनियुक्ति से ये वापस हिमाचल लौटे हैं। इकतीस मई 2025 को अभी इनकी रिटायरमेंट होनी है और तब तक ये अपनी सेवाएं यहां डीजीपी के पद पर देने वाले हैं। पहले से लेकर चर्चाओं में इन, इन्हीं का नाम चल रहा था और अब निर्वाचन आयोग की मंजूरी के बाद यहां इनकी तैनाती भी कर दी गई है नए डीजीपी के तौर पर। और बड़ी बात यह है कि मुख्य सचिव प्रबोध सक्सेना की ओर से आज ही ये ऑर्डर्स जारी किए गए हैं, क्योंकि देखिए पिछले कल ही यहाँ जो पुराने डीजीपी संजय कुंडू थे उनकी रिटायरमेंट हुई है। उसके बाद चर्चाएं काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई थी कि ओझा जी को ये मौका दिया जाएगा या फिर अतुल वर्मा को ये मौका मिलने वाला है। सीनियरिटी के हिसाब से भी माने तो अतुल वर्मा का नाम ज़्यादा चर्चाओं में था और देखा जा सकता है इनकी तैनाती को लेकर आज ऑर्डर्स भी जारी हो गए हैं। दूसरी बड़ी बात करना चाहेंगे आनंद शर्मा को लेकर आज एक स्टेटमेंट सामने आई है। देखिए ये अपडेट भी हम आपके लिए लेकर आए हैं कि आखिरकार आनंद शर्मा को ही कांगड़ा संसदीय सीट से क्यों कांग्रेस ने चुना है, लेकिन उससे पहले भाजपा का क्या कुछ मानना है वो भी आपको बता देते हैं। दरअसल भाजपा विधायक रणधीर शर्मा ने आज एक बड़ी स्टेटमेंट दी है जिसमें उनका कहना है कि ये एक मजबूर प्रत्याशी हैं। वैसे बाकी जगहों पर जो प्रत्याशी घोषित किए जाते हैं उन्हें मजबूत प्रत्याशी का नाम दिया जाता है, लेकिन ये मजबूर है और मजबूर इसलिए है क्योंकि इन्हें सहमति सहमत ना होते हुए भी चुनाव लड़ने के लिए तैयार होना पड़ा है। पहले ये शिमला में रहे, फिर दिल्ली में सेटल हो गए थे। लंबे अरसे से इन्होंने कोई चुनाव नहीं लड़ा और फिर अब कांग्रेस हाईकमान की मानते हुए इन्हें चुनावी मैदान में उतरना पड़ रहा है। इस बात से ये भी सिद्ध हो गया है कि कांग्रेस के पास प्रत्याशी नहीं है। कांग्रेस के पास जब कैंडिडेट्स थे ही नहीं तो उसके बाद हार कर, हार मानकर एक तरह से इन, इन्हें प्रत्याशी के तौर पर यहाँ चुन लिया गया है। ये बड़ी बात कहना चाहेंगे और भाजपा अब यहाँ मुकाबला काफ़ी ज़्यादा आसानी भरा देख रही है और ये भी भाजपा नेताओं का मानना है कि कोई कंपटीशन उन्हें अब कांगड़ा संसदीय सीट में रह ही नहीं गया है, बल्कि वहाँ तो एक तरह से काफ़ी आसानी से वो जीत हासिल करने वाले हैं। तो आनंद शर्मा को एक मजबूर और कमज़ोर कैंडिडेट के तौर पर भाजपा देख रही है। ये खुले शब्दों में आज भाजपा विधायक रणधीर शर्मा की ओर से कहा गया है। हिमाचल में चुनाव लड़ाने के लिए लोग ही कांग्रेस के पास नहीं थे, इसलिए इस तरह की ऑप्शन अब सामने आई हैं। ये भी बड़ी बात आज रणधीर शर्मा की ओर से कही गई। खैर, ये जानकारी भी हम आपको देंगे कि असल मायने में कारण क्या है जो कि आनंद शर्मा को यहाँ पर अब टिकट दिया गया है लोकसभा सीट के लिए। लेकिन उससे पहले ये बता देते हैं जो कि मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से कंगना रनौत को और केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर को आज नसीहत दी गई है। दरअसल कंगना रनौत को लेकर जो भी स्टेटमेंट कांग्रेस की ओर से दी जाती है उससे काफी बड़ा मुद्दा बनाया जा रहा है और महिलाओं के लिए अभद्र शब्दों का इस्तेमाल कांग्रेस करती है। बार बार इस तरह की टिप्पणी भी कंगना रनौत फिर जनसभा को संबोधित करते हुए करती हैं। लेकिन इस पर मुख्यमंत्री सुक्खू ने यह नसीहत दी है कि ये चुनावी माहौल है, कंगना को विचलित नहीं होना चाहिए। हालाँकि कांग्रेस ऐसी कोई भी टिप्पणी नहीं करती है जो कि किसी महिला के लिए अभद्र शब्द माने जाए। ना तो विक्रमादित्य सिंह ने ऐसी कोई टिप्पणी की है, ना ही बाकी किसी कांग्रेस के कार्यकर्ता या नेता ने ऐसी टिप्पणी की है। लेकिन अगर कोई स्टेटमेंट ऐसी सामने आती भी है तो विचलित होने की आवश्यकता नहीं है कंगना को। ये चुनावी माहौल है, इसमें आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला जारी रहता है। दूसरी बड़ी बात इन्होंने अनुराग ठाकुर को ये कही है कि जो हमीरपुर मेडिकल कॉलेज है उसका पूरा क्रेडिट अनुराग ठाकुर अपने ऊपर ले रहे हैं, जबकि ये गलत है। और मुख्यमंत्री सुक्खू ने यह दावा किया है कि उस अधिसूचना को दिखाने के लिए भी वो तैयार हैं जो कि उस वक्त जारी की गई थी। ये पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की देन है, ना कि भाजपाइयों की देन है। मुख्यमंत्री सुक्खू ने खुद ये स्वीकृत करवाई थी, रात के 11 बजे की ये बात है। आज भी इस अधिसूचना को वो दिखा सकते हैं और अगर ऐसी नोटिफिकेशन वो सबके सामने लेकर आ जाएँगे तो फिर केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर क्या ही उसका जवाब देंगे। इसलिए ये बिना मतलब का क्रेडिट वो अपने लिए ना ले। और केवल यहाँ बात हमीरपुर मेडिकल कॉलेज को लेकर मुख्यमंत्री ने नहीं कही, बल्कि उनका कहना है कि मंडी में भी जो आईआईटी है वो भी पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह की ही then थी। ये मोदी सरकार ने कुछ नहीं किया है। तीसरा बड़ा तंज नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर पर भी आज मुख्यमंत्री सुक्खू ने कसा है, जिसमें उनका कहना है कि जहाँ पाँच सालों में पूर्व जयराम सरकार सोलह हजार लोगों को ही रोजगार दे पाई है, वहाँ एक साल में ही बाईस हजार नौकरियाँ वर्तमान सरकार ने दे दी है। ये बार बार जब भी बाईस हजार नौकरियों का जिक्र होता है तो हमारे पास कमेंट्स आते हैं कि ये बाईस हजार नौकरियाँ कौन सी हैं जो युवाओं को दी गई हैं और इसका कोई डाटा युवाओं के पास या अन्य लोगों के पास तो नहीं है। दरअसल ये जो बाईस हजार नौकरियों का जिक्र बार बार किया जा रहा है, इसमें अधिकतर ऐसी नौकरियाँ हैं जो अभी तक पूरी नहीं हो पाई हैं। अधिकतर ऐसी भर्तियाँ हैं जो अभी तक पूरी नहीं हो पाई हैं, बीच में लटकी हैं और अस्थायी भर्तियों को भी इसमें काउंट किया जा रहा है। यानी कि रेगुलर तौर पर जो भर्तियाँ होंगी उसकी तो काउंटिंग है ही है ही है। जैसे कि पुलिस भर्ती की बात करें, खैर अभी तक इसमें भी क्योंकि प्रोसेस शुरू नहीं हुआ है, लेकिन वन मित्र भर्ती और इसके अलावा जो मल्टी टास्क वर्कर जैसी भर्तियाँ हैं उन्हें भी वर्तमान सरकार काउंट कर रही है और मिलाकर यह आंकड़ा फिर बाईस हज़ार हो रहा है। ये दावा यहाँ मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से किया जा रहा है। लेकिन ये बात भी सच है कि देखिए बाईस हज़ार नौकरियों की काउंटिंग तो तभी होनी चाहिए जब इन व्यक्तियों को इन विभागों में ये नौकरी मिल भी जाए। तो प्रोसेस अभी बीच में ही लटके हैं, किसी किसी भर्ती में तो पहला चरण भी शुरू नहीं हो पाया है, तो कोई कोई भर्तियाँ पहले या दूसरे चरण तक ही पहुँच पाई हैं, उसके बाद क्योंकि कोड ऑफ कंडक्ट लग गया था, तो ऐसे में बाईस हज़ार नौकरियाँ अभी देखिए कंप्लीट तो नहीं हो पाई हैं, लेकिन दावा जरूर वर्तमान सरकार कर रही है कि इतने पद भर लिए गए हैं। अगली बात नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर से जुड़ी करना चाहेंगे। ठियोग में आज पन्ना सम्मेलन को संबोधित करते हुए इन्होंने भी बड़ी बातें कही हैं। सबसे बड़ी जानकारी देखिए यहाँ सीपीएस केस को लेकर ही कहना चाहेंगे, क्योंकि नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने दावा किया है कि जल्दी ही जो छह सीपीएस हैं इन्हें अपने इस पद से हटना पड़ेगा, क्योंकि कोर्ट से स्पष्ट फैसला इस पर आने वाला है। साथ ही साथ सीपीएस मामले में चुटकी लेते हुए नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने बड़ी बात यह भी कही कि हैरानी उन्हें उस वक्त हुई जब उन्हीं के आवास के पास जो सीपीएस का आवास है वहां 20 से 25 पुलिस के जवानों की ड्यूटी लगा दी गई थी और जब उन्होंने पुलिस जवानों से पूछा कि वो इतनी ज़्यादा संख्या में वहां क्यों आए हैं, तो जवाब उन्हें ये दिया गया कि उन्हें सीपीएस की निगरानी के लिए भेजा गया है कि कहीं बाकी कुछ एक विधायकों की तरह सीपीएस भी भाग ना जाए या दूसरी पार्टी में शामिल ना हो जाए। ये बात उन्होंने सुनाई और इस पर एक तरह से चुटकी भी ली। हालांकि जनसभा में जो लोग वहां पहुंचे थे वो भी इस बात के दौरान काफ़ी ज़्यादा हंसते हुए नजर आए। तीसरी बड़ी बात इन्होंने सुक्खू सरकार को लेकर कही है कि मुख्यमंत्री सुक्खू खुद भी सुख की अनुभूति अपनी सरकार में नहीं ले पा रहे हैं, तो आम जनता कहाँ ही इस सरकार में सुख भोग पाएगी। और असल मायने में तो अभी सरकार हिमाचल प्रदेश में है ही नहीं, लेकिन जून में जैसे ही रिजल्ट घोषित होगा तो भाजपा की सरकार यहाँ पर जरूर बन जाएगी। जैसा कि हर जनसभा में नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ये बात कह रहे हैं कि अब भाजपा की सरकार यहाँ बनने वाली है, लेकिन ये संभव कैसे है जब अभी तक चुनावी परिणाम ही सामने नहीं आया है। ये बात भी यहाँ देखिए समझ से परे है। बार बार जयराम ठाकुर ये कह रहे हैं कि उनकी संख्या चौंतीस हो गई है पच्चीस से बढ़कर, लेकिन अभी दावा तो तभी किया जा सकता है अगर नौ उपचुनाव हो। पहली बात तो ये अभी तक क्लियर नहीं हो पाई है कि क्या नौ हलकों में ही यहाँ उपचुनाव होने वाले हैं, क्योंकि अभी तक महज छह उपचुनावों को लेकर शेड्यूल जारी हुआ है। और दूसरी बड़ी बात ये भी है कि जो छह उपचुनाव होंगे क्या उसमें भाजपा ही जीत हासिल कर पाएगी, तो इसमें भी काफ़ी ज़्यादा वो आश्वस्त नजर आ रहे हैं। लोकसभा सीटों के साथ साथ उपचुनाव भी भाजपा ही जीतने वाली है। ओवर कॉन्फिडेंस में कहीं ना कहीं अब भाजपा नजर आ रही है। बीते दिनों जो कुछ हुआ है कांग्रेस की सरकार में, उसके बाद भाजपाइयों का यही मानना है कि सभी विधायक कांग्रेस की लीडरशिप से काफ़ी ज़्यादा परेशान चल रहे हैं।
देखिए, ननखड़ी में आज कंगना रनौत ने जनसभा को संबोधित किया है और इस बीच बड़ी टिप्पणी इन्होंने की। हालांकि स्वर्गीय वीरभद्र सिंह का जिक्र भी आज तो कंगना रनौत की ओर से किया गया है। सबसे पहली बात इन्होंने मंत्री विक्रमादित्य सिंह पर कही कि ये एक बिगड़े हुए शहजादे हैं, रजवाड़ों के खानदान से आते हैं और ये क्या जाने कि गरीबों का दर्द और दुख क्या है, महिलाओं पर अभद्र टिप्पणियां करते हैं। लेकिन अगर आज वीरभद्र सिंह जिंदा होते तो उनका दिल दुखता इस तरह की अभद्र टिप्पणियां महिला के खिलाफ सुनकर, और वो वीरभद्र सिंह जी, वो विक्रमादित्य सिंह को डांटते भी और फिर उन्हें अपनी बड़ी बहन से माफी मांगने के लिए भी कहते। ये बड़ी बात आज कंगना रनौत ने कही है। दरअसल वीरभद्र सिंह का जब उन्होंने जिक्र किया तो साथ ही साथ ये बात भी क्लियर की कि जिस तरह की टिप्पणियां उनके खिलाफ विक्रमादित्य सिंह कर रहे हैं वो वीरभद्र सिंह बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करते और माफी मांगने के लिए भी अपने बेटे को कहते। लेकिन इस बात का उन्हें बहुत दुख है कि एक महिला के लिए ऐसी सोच विक्रमादित्य सिंह रखते हैं। खैर, उन्होंने इसके लिए विक्रमादित्य सिंह को माफ कर दिया है, लेकिन माफी ही कांग्रेस को मिलेगी, सत्ता नहीं मिलने वाली है। ये स्टेटमेंट आज कंगना रनौत की ओर से दी गई है। जनसभा को संबोधित करते हुए ये बड़ी बात उन्होंने कही है। और दूसरी बड़ी बात प्राकृतिक आपदा को लेकर कंगना ने कही है, क्योंकि बार बार यहाँ सांसद प्रतिभा सिंह हो या फिर कांग्रेस के अन्य नेता हो तो यही पूछ रहे थे कि अभी तक हिमाचल की बेटी ने प्राकृतिक आपदा के दौरान प्रभावितों के लिए क्या किया। तो कंगना ने आज इसका जवाब दिया है कि उस वक्त जो भी दान उनसे बन पड़ा उन्होंने बिल्कुल दिया और वो अपनी शूटिंग में भी काफी ज्यादा बिजी थी। लेकिन विक्रमादित्य सिंह मंत्री थे और जो प्रतिभा सिंह है वो मंडी संसदीय सीट से ही सांसद थी, तो उन्होंने आखिरकार प्रभावित लोगों के लिए क्या किया, इस सवाल का जवाब उन्हें देना चाहिए, क्योंकि अभी तक बहुत सारे क्षेत्रों में मलबा तक नहीं उठ पाया है और पीडब्ल्यूडी मंत्री हैं विक्रमादित्य सिंह, उसके बावजूद भी सड़कें दुरुस्त नहीं हो पाई हैं। तो यहाँ माता को और टीका साहब को जवाब देना होगा, ऐसे शब्दों में कंगना रनौत ने आज अपनी पूरी बात कही है। आज विक्रमादित्य सिंह ने भी प्रेस वार्ता बुलाई थी और फिर से वही शब्द उनकी ओर से दोहराए गए हैं। पहली बात उन्होंने ये कही कि बार बार कंगना रनौत सुबह से लेकर शाम तक मोदी का ही नाम जपती हैं, इसके अलावा जो स्क्रिप्ट भाजपा ने उन्हें दी है वही कहना जानती है, कोई और सवाल उनसे पूछ लिया जाए तो उसका जवाब उनके पास नहीं है, क्योंकि इसके लिए हिमाचल से जुड़ी नॉलेज होना भी बहुत ज़रूरी है, जो कि कंगना को नहीं है। उन्हें कम से कम पढ़कर स्टेज में आना चाहिए और स्टेज से लोगों को तभी संबोधित करना चाहिए अगर हिमाचल प्रदेश के बारे में उन्हें पूरी जानकारी हो। जल्दी ही ये मुंबई लौटने वाली हैं, एक सैलानी के तौर पर यहाँ आई हैं, थोड़ी थोड़े दिन आ, मंडी संसदीय सीट के सभी क्षेत्रों को घूमेंगी और उसके बाद फिर दिल बहलाकर मुंबई यहाँ से लौटने वाली हैं, क्योंकि जनता इनका कोई भी साथ चुनावों के दौरान नहीं देगी। प्रतिभा सिंह का भी अब तो यही मानना है, क्योंकि कुछ रोज पहले ही प्रतिभा सिंह ने जनसंपर्क अभियान रामपुर विधानसभा क्षेत्र में शुरू किया था। डोर टू डोर जाकर कैंपेन कर रही हैं, लोगों से विक्रमादित्य सिंह के लिए वोट मांग रही हैं और साथ ही साथ एक बड़ी बात भी ये दोहरा रही हैं कि जो कंगना रनौत हैं, केवल लोग उन्हें देखने के लिए आ रहे हैं, ये जो भीड़ है केवल उन्हें देखने के लिए है, ये वोट्स में, ये वोटिंग के लिए ये भीड़ कन्वर्ट नहीं होने वाली है। ऐसी ही स्टेटमेंट आज फिर यहाँ प्रतिभा सिंह की ओर से दे दी गई है। ये इसलिए हुआ क्योंकि प्रतिभा सिंह को देखते हुए कंगना रनौत ने भी रामपुर विधानसभा क्षेत्र में डोर टू डोर कैंपेन शुरू कर दिया है और देखने में ये आया है कि ग्रामीण इलाकों की बहुत सारी महिलाएं बढ़ चढ़कर आगे आ रही हैं कंगना से मिलने के लिए, उनकी बात सुनने के लिए। तो इसी पर प्रतिभा सिंह ने आज ये स्टेटमेंट दी है कि केवल ये भीड़ उन्हें देखने के लिए आ रही है, वोट डालने के लिए ये भीड़ नहीं आने वाली है। ये दावा उनकी ओर से किया गया है। हालांकि दावा कितना सच होता है ये हम वोटिंग के वक्त यहाँ देखने वाले हैं। देखिए, मौसम से जुड़ी जानकारी भी आपको दे देते हैं क्योंकि आज फिर राहत है मौसम को लेकर, अगले कल भी राहत रहने वाली है। तीन और चार मई को फिर से बारिश बर्फबारी की संभावना जताई गई है और ऊपरी क्षेत्रों में खास तौर पर ध्यान रखने के लिए पर्यटकों को और स्थानीय लोगों को कहा गया है। लाहौल स्पीति में जगह जगह हिमस्खलन का खतरा क्योंकि बना हुआ है और साथ ही साथ कई सड़कें भी प्रभावित हैं। तीन और चार मई को एक दफा फिर अब मौसम करवट बदलने वाला है और इस बार देखिए गर्मियों ने दस्तक नहीं दी है और इससे भी लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि ये बारिश और बर्फबारी का सिलसिला ही यहाँ पर नहीं थम पा रहा है। जेबीटी बैच वाइज भर्ती में फैसला हो गया है। हिमाचल हाईकोर्ट में न्यायाधीश संदीप शर्मा के कोर्ट में यह मामला लगा था। हालांकि हाईकोर्ट ने इससे पहले 20 नवंबर 2023 को अदालत को पूछे बिना रिजल्ट घोषित करने पर रोक लगा रखी थी कि इसमें नियुक्तियां नहीं दी जा सकती हैं, ना ही रिजल्ट घोषित हो सकता है जब तक अदालत की ओर से परमिशन ना दी जाए। और अब इस मामले में परमिशन दे दी गई है, लेकिन शर्त ये रखी गई है कि जिन उनतीस अभ्यर्थियों की ओर से याचिका दायर की गई है उनके बराबर पदों को खाली रखते हुए अपॉइंटमेंट लेटर बाकी के एक हज़ार सैंतालीस पदों पर जारी कर दिए जाएं, यानी कि अनुमति अपॉइंटमेंट लेटर्स जारी करने के लिए यहाँ पर कोर्ट की ओर से दे दी गई है। अभी परमिशन का ही इंतजार विभाग की ओर से भी किया जा रहा था, कोर्ट की परमिशन का इंतजार हो रहा था और अभी स्पष्ट कर दिया गया है कि जितने याचिकाकर्ता हैं उनके बराबर पदों को खाली रखा जाए। इसके अलावा एक हज़ार सैंतालीस पदों पर अपॉइंटमेंट लेटर्स जारी हो जाएंगे। तो ये जेबीटी बैच वाइज भर्ती में एक राहत भरी खबर हम कहना चाहेंगे। दूसरी ओर बात करना चाहेंगे शास्त्री भर्ती की, तो हाईकोर्ट में आठ मई को ये केस लगा है, तब तक का इंतजार करना होगा कि इस मामले में नियुक्तियां देने पर आखिरकार क्या कुछ कहा जाता है। जेबीटी और शास्त्री भर्ती दोनों में ही कोर्ट की अनुमति लेना जरूरी था, ये क्योंकि पहले ही कोर्ट ने आदेश जारी कर दिए थे कि पहले परमिशन ली जाए, अब बिना परमिशन के नियुक्तियां नहीं दे सकता है विभाग। तो अभी शास्त्री भर्ती में आठ मई तक हमें रुकना होगा। तीसरी बात करना चाहेंगे TGT बैच वाइज भर्ती की, इसमें चुनाव आयोग को अनुमति लेने के लिए पत्र भेजा गया था, लेकिन कोड ऑफ कंडक्ट तक रुकने के लिए कहा गया है। जब आचार संहिता हटेगी उसके बाद ही इस मामले में नियुक्तियां दी जा सकेंगी। तो खैर अभी TGT वालों को इंतजार करना होगा, जेबीटी वालों के लिए राहत भरी खबर आ गई है और अब इसके बाद शास्त्री भर्ती वाले जो अभ्यर्थी हैं उनकी भी उम्मीदें ज़रूर यहाँ बन जाएंगी, क्योंकि जब जेबीटी में इस तरह का मामला सामने आ सकता है कि राहत दे दी गई है अभ्यर्थियों को, अपॉइंटमेंट लेटर जारी करने के लिए कोर्ट ने कह दिया है, तो शास्त्री भर्ती में भी फैसला कुछ ऐसा आने की उम्मीद अब जगी है। खैर ये तो आठ मई को ही पता चल पाएगा कि इस केस में क्या कुछ होता है।
JOA IT post code 817 की डॉक्यूमेंटेशन शेड्यूल भी तैयार अब हो जाएगा। राज्य चयन आयोग की ओर से इसे लेकर तैयारियां शुरू हो गई हैं। राज्य चयन आयोग के अध्यक्ष और कार्मिक विभाग के प्रधान सचिव ने बैठक की है और सभी बिंदुओं पर इसमें चर्चा हुई है। अच्छी बात यह है कि तकरीबन चार से पांच कमेटियां तैयार की जा रही है ताकि डॉक्यूमेंटेशन प्रक्रिया जल्दी पूरी हो सके। संबंधित विभागों से कर्मचारियों को मांग लिया गया है डॉक्यूमेंटेशन प्रक्रिया पूरी करने के लिए। ये 1400 के करीब दरअसल अभ्यर्थी हैं जिनकी डॉक्यूमेंटेशन पूरी होनी है और फिर एक तरह से नौकरियां यहाँ इन युवकों को भी मिल पाएंगी जिन्होंने लंबा आंदोलन किया था अपनी नौकरी हासिल करने के लिए। JOA IT 817 के लिए भी अच्छी खबर यही है कि कम से कम अब यहाँ डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंटेशन का सिलसिला तो शुरू हो रहा है, जो कि काफ़ी लंबे समय से लटका हुआ था। बड़ी बात कि आखिरकार आनंद शर्मा कैसे आए, क्योंकि भाजपाइयों का तो ये मानना है कि कांग्रेस के पास कोई भी चुनाव लड़ने के लिए इच्छुक उम्मीदवार नहीं था, इसलिए आनंद शर्मा को मजबूरी में चुनावी मैदान में उतार दिया है। आनंद शर्मा एक मजबूर प्रत्याशी हैं, ये आरोप यहाँ भाजपा नेताओं की ओर से लगाया जा रहा है। लेकिन इसके पीछे के बड़े कारण क्या है, आइए आपको एक बारी ये जानकारी दे देते हैं कि आनंद शर्मा आखिरकार कैसे आए, क्योंकि पूर्व में ये केंद्रीय मंत्री भी रह चुके हैं, सांसद भी रह चुके हैं, लेकिन लंबे अरसे से अभी इन्होंने चुनाव नहीं लड़ा था और अभी इकहत्तर वर्ष की इनकी आयु हो गई है। इससे पहले 80 के दशक में शिमला सीट पर विधानसभा चुनाव में इन्हें हार मिली थी। हालांकि राज्यसभा के लिए ये नॉमिनेट होते रहे हैं, लेकिन लोकसभा में पहली बार इन्हें मौका दिया जा रहा है। और कारण ये है कि भाजपा की ओर से जो कांगड़ा संसदीय सीट के लिए प्रत्याशी उतारे गए हैं वो ब्राह्मण हैं और इसीलिए दूसरे ब्राह्मण को उतारा गया है चुनावी मैदान में टक्कर देने के लिए। फिलहाल यही एक फैक्टर, क्योंकि बार बार कांग्रेस ढूंढ रही थी कि जिस वर्ग को भाजपा ने प्रेफरेंस दी है उसी वर्ग को अब कांग्रेस की ओर से भी प्रेफरेंस दी जाएगी। हालांकि आशा कुमारी का नाम पहले इस सीट पर चल रहा था।